Hey guys welcome back to my channel GlamorizeMee. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सेवन डेज़ ऑफ चैलेंज की, जो कि आपको हंड्रेड से भी ज़्यादा परसेंट वाला रिजल्ट देने वाला है अगर आपने इसको वन वीक तक यूज़ कर लिया तो। उसके बाद हम इसमें देखने वाले हैं आगे कि हम क्या क्या इंग्रेडिएंट्स में यूज़ करेंगे, उसके बेनिफिट्स क्या हैं, हमें उसको कैसे यूज़ करना है। जैसे आप सभी को पता है फेस्टिव सीज़न आ रहा है तो हम सभी skin पे कुछ ना कुछ तो करना ही है हमें। तो हम Chana Dal की बात करें अगर, तो Chana Dal हमारे skin को स्मूथ बनाता है, सॉफ्ट करता है और ये जेंटली एक्सफोलिएट करता है skin को, डेड स्किन सेल्स को रिमूव करता है हमारे skin से। उसके बाद हम बात करें Chia Seeds की, ये Chia Seeds अभी रोस्ट होने वाले हैं आगे वीडियो में। तो अगर हम Chia Seeds के बेनिफिट्स की बात करें तो ये बहुत ही अच्छा सोर्स है antioxidant का, जो आपके skin के सेल्स को rejuvenate करता है और प्री मैच्योर एजिंग को रोकने में भी हेल्प करता है। तो हम इसको देखने वाले हैं, हम दोनों इसको मिक्स करेंगे, then इसको रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के बाद हम इसको ग्राइंड भी करेंगे। तो अगर आप इस वीडियो में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ एंड तक बने रहना। फिर उसके बाद हम इसमें यूज़ करेंगे turmeric, जो कि वाइल्ड turmeric आपको यूज़ करनी है। फिर इसके बाद हम यूज़ करेंगे इसमें Honey, जो कि है शहद। शहद हमारी skin को क्या करता है, नेचुरल मॉइस्चराइज़ करता है और <clears throat> हमारी जो dryness है उसको दूर करता है और skin को glowing तो बनाता ही है। फिर हम इसमें यूज़ करने वाले हैं दही, योगर्ट, Curd, कुछ भी आप इसको बोल सकते हैं। दही में lactic acid होता है जो आपकी skin को लाइटन करता है और pigmentation को रिड्यूस करता है। ये एक नेचुरल skin brightener का काम भी करता है, जैसा कि हम हमेशा से जानते हैं, मेरी हर वीडियो में मैं यही बताती हूँ। लेकिन आप इसको यूज़ करो, मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि आप, आपको जो रेमेडीज़ हैं वो वर्क कर रही है आपकी skin पे या नहीं कर रही है, और मैं कौन सी वीडियोस आपके लिए लेकर आऊँ। Then हमको लेना है एक अच्छा सा पैन या कढ़ाई आप ले सकते हैं। Then उसमें Chana Dal डालेंगे, then हम उसमें डालेंगे Chia Seeds। Then इसको मीडियम फ्लेम पर आपको अच्छे से रोस्ट करना है, लेकिन बहुत अच्छे से रोस्ट करना है। आपको ध्यान रखना है इसका कि ये थोड़ा ज़्यादा रोस्ट करना है, लाइक ये बिल्कुल आपका ब्राउनिश कलर में हो जाना चाहिए। आपका जो चना है वो अच्छा ब्राउनिश कलर में हो जाना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं ये थोड़ा ब्राउनिश कलर हो गया। इसको आपको ठंडा होने देना है। थोड़ी देर बाद आप इसको देखेंगे ठंडा हो जाएगा और आप इसमें ऐसे खेल भी सकते हैं जैसा कि मैं खेल रही हूँ। इसके बाद आपको ग्राइंड करके इस तरीके का पाउडर बना लेना है, जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं। फिर आपको इसको अच्छे से छान लेना है, आपको अच्छे से छलनी लेनी है और छान लेना है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब तो करना ही है और लाइक शेयर कमेंट भी करना है। इसको अच्छे से हम छान लेंगे। छानने के बाद छानने के बाद इसको बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बन जाएगा। तो उसको क्या करेंगे हम, अच्छे से ठंडा होने के बाद एक कांच के बाउल में स्टोर कर लेंगे। इसके बाद ये बना लिया था मैंने, then मैंने वन टेबल स्पून इसको लिया है क्योंकि मैं डेली इसको यूज़ कर रही हूँ और skin पे बहुत अच्छा फ़ायदा हो ही रहा है, तो इसीलिए मैं आपके लिए ये रेमेडी लेकर आई हूँ। इसके बाद मैंने इसमें Curd ही यूज़ किया है। आप Honey, आप वाइल्ड Turmeric, आप रॉ मिल्क कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे Honey ज़्यादा सॉरी मुझे दही ज़्यादा सूट करता है तो मैंने दही इसमें यूज़ किया है। इसको अच्छे से मिक्स करना है, पंद्रह से बीस मिनट तो नहीं है, आपको इसको आधे घंटे रखना है। हल्का हल्का ये जो ड्राई होने लग जाएगा, फिर उसके बाद आपको इसको नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है, लेकिन आपको ये कंटिन्यूसली सेवन डेज़ तक करना है। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है और इसको आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, नो इश्यूज़। अगर कोई भी क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you.